चलिए देखते हैं उत्तराखंड टेस्ट सीरीज़ का भाग तेरह। यहाँ भी हम देखेंगे कुछ प्रश्न जो जुड़े होंगे राष्ट्रीय पार्कों और वन्य जीव अभ्यारण्य से। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न, मेहरुड़ी कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब हुई? तो जो मेहरुड़ी कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र है उसकी स्थापना कब हुई? तो इसका सही आंसर है उन्नीस सौ सतहत्तर। उन्नीस सौ सतहत्तर में इसकी स्थापना हुई और ये है पिथौरागढ़ में। ठीक है, अगला प्रश्न, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान कितने जनपदों में विस्तृत है? तो जो राजाजी राष्ट्रीय उद्यान है वो कितने जनपदों में स्थित विस्तृत है? तो इसका सही आंसर होगा तीन। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान जो है वो तीन जो है देहरादून, पौड़ी और हरिद्वार, तीन डिस्ट्रिक्टों में ये फैला हुआ है। अगला प्रश्न, झिलमिल झील आरक्षित की स्थापना कब हुई? जो झिलमिल झील आरक्षित है उसकी स्थापना कब हुई? तो इसका सही आंसर है 2005। और ये झिलमिल झील आरक्षित है हरिद्वार में, हरिद्वार में। जबकि झिलमिल ताल जो है वो है चंपावत में और झिलमिल गुफा जो है वो है पौड़ी में। अगला प्रश्न, राज्य के प्रथम वन्य जीव अनुसंरक्षण केंद्र की स्थापना कब हुई? तो राज्य का जो प्रथम वन्य जीव संरक्षण केंद्र है, मतलब राज्य में जो वन्य जीवों को बचाने के लिए पहला प्रयास किया गया उसकी स्थापना कब हुई, जो केंद्र बनाया गया? तो इसका सही आंसर है 1935। और ये कहना चाह रहा है वो पहली इकाई जो राज्य में वन्य जीवों को बचाने के लिए बनाई गई थी तो वो है मोतीचूर वन्य जीव अभ्यारण्य। मोतीचूर वन्य जीव अभ्यारण्य जहाँ पर अब बन चुका है राजाजी राष्ट्रीय पार्क। अगला प्रश्न, नंधौर वन्य जीव विहार की स्थापना कब हुई? तो जो नंधौर वन्य जीव विहार है नैनीताल में, इसकी स्थापना कब हुई? तो इसका सही आंसर है 2012 और ये स्थित है नैनीताल में। अगला प्रश्न, गोविंद वन्य जीव विहार की स्थापना कब हुई? तो जो हमारा वन्य जीव विहार है गो, गोविंद वन्य जीव विहार जो है उत्तरकाशी में, इसकी स्थापना कब हुई? तो इसका सही आंसर है 1955 में। अगला प्रश्न, टाइगर वॉच योजना कब शुरू हुई? तो कॉर्बेट पार्क में टाइगरों की सुरक्षा के लिए जो योजना शुरू हुई, टाइगर वॉच कॉर्बेट पार्क में नहीं, पूरे भारत में, तो वो हुई उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे बयानवे में। तो सही आंसर है उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे में से शुरू हुई टाइगर वॉच योजना। अगला प्रश्न, गोविंद बल्लभ पंत उच्च स्थलीय प्राणी उद्यान की स्थापना कब हुई? तो जो गोविंद बल्लभ पंत उच्च स्थलीय प्राणी उद्यान है इसकी लोकेशन है अल्मोड़ा में। तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ पचानवे में। तो गोविंद बल्लभ पंत उच्च स्थलीय प्राणी उद्यान की स्थापना हुई उन्नीस सौ पचानवे में। अगला प्रश्न, केदारनाथ वन्य जीव विहार की स्थापना कब हुई? तो चमोली और रुद्रप्रयाग में फैला हुआ है केदारनाथ वन्य जीव विहार, तो इसकी स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बहत्तर में।
अगला प्रश्न, राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। तो इन चारों में से राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन है? तो इसका सही आंसर है गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, जिसका क्षेत्रफल है तेईस साठ, दो हज़ार तीन सौ साठ वर्ग मीटर, जबकि कॉर्बेट का है पाँच सौ बीस पॉइंट एट टू और राजा जी का हो जाएगा आठ सौ बीस के पास, और गोविंद राष्ट्रीय उद्यान का भी सात सौ सिक्सटी फाइव के आसपास है, एग्जैक्ट नहीं है ये, इसका सही कोई दूसरा है, लेकिन इन तीनों का एग्जैक्ट है। तो सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो है गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान। अगला प्रश्न, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल कितना है? तो जो नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान है हमारा चमोली में, इसका क्षेत्रफल कितना है? तो इसका सही आंसर है 624 वर्ग किलोमीटर। और जो नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान है उसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बयासी में और 1988 से ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी यूनेस्को की विश्व विरासत में शामिल है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन एक सुमेलित नहीं है? तो ये तीन दिए हुए हैं, इनमें से एक सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पर है पहला Binsar wild life sanctuary, Binsar Vihar, जो उन्नीस सौ अट्ठासी में स्थापित हुआ, बिल्कुल सही। जबकि अस्कोट उन्नीस सौ छियासी में स्थापित हुआ, बिल्कुल सही, अस्कोट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। अगला है सोना नदी वन्य जीव विहार, जो उन्नीस सौ सतासी में स्थापित किया गया, बिल्कुल सही है। जो मसूरी वन्य जीव विहार है ये उन्नीस सौ सतासी नब्बे में नहीं बल्कि उन्नीस सौ तिरानवे में ये बना था। तो मसूरी वन्य जीव विहार गलत आंसर है, बाकी तीनों सुमेलित हैं। अगला प्रश्न, गोविंद राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई? जो गोविंद राष्ट्रीय उद्यान है हमारा जो है उत्तरकाशी में, इसकी स्थापना कब हुई? तो इसका सही आंसर है 1980। जबकि हमने देखा था गोविंद वन्यजीव विहार, उसकी हुई थी 1955 में, तो दो अलग अलग हैं ये। अस्कोट वन्य जीव विहार की किस जनपद में स्थित है? तो जो हमारा जो अस्कोट वन्य जीव विहार है, जो अभी हमने देखा था कि इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुई, तो ये किस जनपद में स्थित है? तो इसका सही जनपद है पिथौरागढ़। और सबसे अधिक जो कस्तूरी मृगों की संख्या है वो इसी अस्कोट वन्य जीव विहार में है। अगला प्रश्न, एस टी पी एफ का गठन किस वर्ष हुआ? तो जो स्टेट टाइगर मतलब टाइगर को बचा, टाइगर की निगरानी के लिए जो फोर्स बनी हुई है, टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स, तो उसका गठन कब हुआ? तो इसका सही आंसर है 2013 में, और ये है कॉर्बेट में काम करती है ये फोर्स। अगला प्रश्न, नंदनकानन किस स्थान के लिए प्रयुक्त शब्द है? तो जो हमारा, हमारे पुराण हैं उनमें किस स्थान को नंदनकानन कहा गया है? तो इसका सही आंसर है फूलों की घाटी को। और फूलों की घाटी की खोज किसने की थी? फ्रैंक स्माइथ ने। अगला प्रश्न, फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को की विश्व विरासत श्रेणी में कब शामिल किया गया? तो अभी हमने देखा था कि नंदा देवी को विश्व विरासत श्रेणी में शामिल किया गया था उन्नीस सौ अट्ठासी में, तो ऐसे ही फूलों की घाटी को भी किया गया था यूनेस्को की विश्व विरासत श्रेणी में शामिल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चौदह जुलाई 2005 को किया गया था शामिल, जबकि उन्नीस सौ अट्ठासी में किया गया नंदा देवी को। दोनों दोनों के दोनों चमोली में है। और फूलों की घाटी का जो क्षेत्रफल है वो है एटी सेवन पॉइंट समथिंग। अगला प्रश्न, कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान का प्रवेश द्वार है। तो कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान का प्रवेश द्वार किसे माना गया है या कहाँ पर बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ढिकाला, एक जगह है नैनीताल में ढिकाला, तो वहाँ पर है कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान का प्रवेश द्वार। और कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान का जो नाम पड़ा है कॉर्बेट, वो पड़ा था 1957 में। इससे पहले इसका नाम था रामगंगा नेशनल पार्क और उससे भी पहले इसका नाम था हेली नेशनल पार्क। इसकी स्थापना हुई थी 1936 में। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा एक अन्य से अलग है? तो यहाँ पर चार दिए गए हैं, तीन समान है और एक अलग है। तो यहाँ पर वही बात हो रही है। तो यहाँ पे जो है रामगंगा, कॉर्बेट और हेली, ये तीनों एक ही पार्क के नाम है, जबकि राजाजी राष्ट्रीय उद्यान इन तीनों से अलग है। कॉर्बेट का जो स्टार्टिंग नाम था वो था, जब इसकी स्थापना हुई थी 1936 में, तो इसका नाम रखा गया था हेली। जबकि जब इसकी स्थापना के कुछ वर्षों बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आज़ाद हुआ तो इसका नाम रखा गया रखा गया रामगंगा नेशनल पार्क। और लास्ट में उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम चेंज कर दिया गया कॉर्बेट नेशनल पार्क। महान पर्यावरण जो प्रेमी थे, जिन्होंने कई सारे बाघों का भी वो किया, शिकार किया, कॉर्बेट उनके नाम पर रखा गया। अगला प्रश्न, पवालगढ़ संरक्षण आरक्षित कहाँ स्थित है? तो जो पवालगढ़ संरक्षण आरक्षित है वो है नैनीताल में। तो आज ये थे हमारे आज के क्वेश्चंस।